हेलो welcome back. कैसे सभी कोडर? तो पिछली वीडियो में हमने बात की थी स्विच स्टेटमेंट या कंडीशन के बारे में। इस वीडियो में हम बात करेंगे लूप्स के बारे में, ठीक है। लूप्स क्या है, कितने टाइप्स के हैं, कैसे इसको यूज़ करना वगैरह वगैरह सारी चीज़ें हम यहाँ पे बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं लूप्स क्या है, ठीक है। तो एज ए नेम, जैसे कि इसका नाम है लूप, हमें एक कोई चीज़ को इटरेट या मतलब किसी को रिपीट करने का मौका देते हैं कि कोई कंडीशन अगर हमारी कुछ ऐसी हो कि हमें कोई कोड ब्लॉक बार बार रन करना हो तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं लूप्स का, ठीक है। तो इटरेशन के लिए हम इसको यूज़ करेंगे और इसमें जो कोड लगभग यूज़ होता है वो बार बार रिपीट होता है, जिस भी ब्लॉक के या जिस भी लूप के अंदर उस चीज़ को हम रखते हैं ऑन the condition, ठीक है। तो यहाँ पे लगभग चार टाइप के ये लूप हैं जो कि हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे हम एक सेकेंड इसमें कमेंट कर लेते हैं। तो हमारा जो फर्स्ट लूप है वो है फोर, ठीक है। इनके बारे में हम बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले सभी का नाम लिख देते हैं। फोर, यहाँ पे दूसरा लूप है हमारा वाइल एंड थर्ड लूप है हमारा do while, ठीक है। और इसके बाद में सबसे लास्ट में आता है फॉर ईच, ठीक है। फॉर ईच लूप का सबसे ज़्यादा यूज होगा जब भी आप कोई बड़े प्रोजेक्ट पे काम करेंगे और आपके पास काफ़ी सारा डाटा होगा, तो आप फॉर ईच का सबसे ज़्यादा यूज़ होगा। अभी तक सबसे ज़्यादा मेरा यूज़ होता है फॉर ईच का, उसके बाद में फॉर लूप और उसके बाद में वाइल, और कभी कभार on the condition base do while का यूज़ भी हो जाता है, ठीक है। लेकिन सबसे ज़्यादा यूज़ होता है यहाँ पे फॉर ईच का, ठीक है। तो इस पर थोड़ा सा ज़्यादा चर्चा करेंगे, बाकी पे नॉर्मल नॉर्मल सी बातें करेंगे। तो आ, सबसे पहले बात आती है फॉर लूप की। तो फॉर लूप क्या है? फॉर लूप एक यूँ मान के चलो आपको कोई कोड है वो आपको टेन टाइम्स रिपीट करना है, तो यहाँ पे आपके पास चीज़ें रहेगी कुछ ऐसे वैल्यू आप पास कर सकते हैं कि आपका जो फोर वाला ब्लो फोर वाला जो लूप है वो टेन टाइम्स आप रन कर सकते हैं, ठीक है। और मान लो अगर आपके पास पास कोई कंडीशन होती है, उस कंडीशन के बेस के ऊपर आप कोई कोड ब्लॉक रन करना चाहते हैं, तो आपके पास ज़रूरी नहीं है कि वो टेन टाइम्स रन करना है, ट्वेंटी टाइम्स रन करना है, टू हंड्रेड टाइम्स रन करना है। वो जब तक कंडीशन आपकी ट्रू रहेगी आप वाइल लूप को रन करते जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ऑन कंडीशन ये आपका रन करेगा, कंडीशन when true, ठीक है। तो हो सकता है कि आपकी कंडीशन फर्स्ट टाइम ही आ, शायद वो ट्रू ना हो तो वो वन टाइम भी नहीं चलेगा, और हो सकता है वो हंड्रेड टाइम्स भी ट्रू हो तो वो हंड्रेड टाइम्स रन करेगी, ठीक है। तो वाइल लूप का यूज यहाँ पर हो सकता है। लेकिन do while, जैसा कि हमें आ, नाम से भी पता लग रहा है कि पहले वो चीज़ करो उसके बाद में वाइल लूप, ठीक है। तो यहाँ पे कोड जो भी कोड है वो वंस कोड रन वंस, मतलब एक बार चलेगा, उसके बाद में then check condition is true, मतलब अगर कंडीशन ट्रू है तो वो नेक्स्ट कोड दोबारा से रन करेगा, लेकिन वन टाइम ओनली चलेगा ही चलेगा। तो do while का ये सबसे बड़ा फायदा है कि अगर आपको कोई कोड एक बार रन करना है तो आप यूज कर सकते हैं do while loop का, ठीक है। फॉर ईच यहाँ पर डिपेंड करता है कि आपके पास ये आपका एरे पे काम करता है कि आपके नंबर ऑफ एरे कितने हैं उसके हिसाब से ये जो आपका लूप है वो काम करेगा। कि मान लो अगर आपके पास किसी एरे के अंदर टेन आइटम्स है, ठीक है, तो ये टेन टाइम्स रन करेगा। और अगर आपके पास ट्वेंटी आइटम्स है तो for each loop automatic twenty items उनको ट्वेंटी टाइम्स रन करेगा, ठीक है। तो इस तरीके से ये फॉर ईच लूप काम करता है। और फॉर ये सारी आपको जो थ्योरेटिकल बातें हैं वो अभी बता दी है मैंने। अभी बात करते हैं कि ये कैसे कैसे लिखे जाते हैं, ठीक है। तो फॉर जो लूप है वो कैसे लिखना आपको, तो यहाँ पर हम लिखेंगे पहले फॉर, उसके बाद में आपको ब्रैकेट लगाना है और इसके बाद में आपको करली ब्रेसेस यूज करने हैं, ठीक है। तो इस करली ब्रेसेस के अंदर जो भी कोड होगा वो उतने ही टाइम रन होगा, लेकिन इसके अंदर आपको तीन वैल्यू पास करनी होती है। नंबर एक, वो वैल्यू कहाँ से शुरू होगी, नंबर दो, वैल्यू कहाँ तक जाएगी, और नंबर थ्री, कितना इंक्रीमेंट होगा। वन टू थ्री फोर वो आप पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे सिंपल एग्जांपल लेते हैं कि वेरिएबल इंडेक्स या आई ले लेते हैं, variable I is equal to zero, ठीक है। Variable I is less than और इक्वल टू नाइन एंड यहाँ पे वेरिएबल आई प्लस प्लस, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले हमने जो आई की वैल्यू है वो इनिशियलाइज की है, उसके बाद में उसको हम कंडीशन बेस्ड चेक कर रहे हैं और उसके बाद में उस वैल्यू को हर एक लूप के बाद में इंक्रीमेंट कर रहे हैं, ठीक है। हम यहाँ पर इस लूप के अंदर कोई भी कोड को बार बार रन कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम एको करें वेरिएबल आई की, जो कि वैल्यू हर बार चेंज हो रही है, तो यहाँ पे अगर हम सेव करके एक चीज़ और इसमें ऐड कर देते हैं, यहाँ पे ऐड करते हैं एको और यहाँ पे बी आर, ठीक है। तो बी आर टैग आपका एच टी एम एल का टैग है जो कि ब्रेक लाइन करता है, कि मतलब एक लाइन को ब्रेक करता है। तो यहाँ से अगर हम रिफ्रेश करेंगे तो हमें जो भी वैल्यू हमने ऐड की थी, जैसे कि zero one two three four, automatic ये यहाँ पे टेन टाइम्स रन कर रहा है, जीरो टू नाइन मतलब टेन टाइम्स ये रन हो रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से फोर जो अपना लूप है वो काम करता है, ठीक है। तो ये तो होगी बिल्कुल सिंपल चीज़, ठीक है। अभी मान लो अभी तक हमने जो चीज़ें की है पीछे, जैसे कंडीशन वगैरह भी ऐड की है, तो वो कंडीशन वगैरह भी हम इस ब्लॉक के अंदर ऐड कर सकते हैं, ठीक है। कैसे ऐड कर सकते हैं, जैसे कि मान लो अगर हमें चेक करना हो कि if variable I is equal to equal to अगर जीरो के है, तो हम यहाँ पे एको करना चाहते हैं वेरिएबल एको करेंगे यहाँ पे दिस इज लूप स्टार्ट, ठीक है, या ओनली लूप स्टार्ट देते हैं। सेव करते हैं इसको। तो यहाँ पे कंडीशन हमने चेक कर ली है कि जब आई की वैल्यू अगर इक्वल टू जीरो है तो यहाँ पे हम एको कर रहे हैं लूप स्टार्ट को, ठीक है। सेव करते हैं, रिफ्रेश करेंगे तो हमें वो वैल्यू यहाँ पे मिल जाएगी। देख सकते हैं आप लूप स्टार्ट और जीरो यहाँ पे आ रहा है, जो कि हमने बी आर नहीं लगाने की वजह से वो सेम लाइन में आ रही है, ठीक है। तो यहाँ पे कॉपी करके पेस्ट करते हैं, सेव करते हैं, यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे तो लूप स्टार्ट हो गया है यहाँ पे, जो कि हमारी फर्स्ट वैल्यू वो भी यहाँ पे आउटपुट में आ जाएगी और उसके बाद में लास्ट तक हमारी वैल्यू आएगी, ठीक है। इसके अलावा अगर हमें लास्ट वाली चेक वैल्यू चेक करनी है तो हम यहाँ से चेक कर सकते हैं कि variable i equal to equal to nine, तो यह हम यहाँ पे एको कर रहे हैं लूप एंड, ठीक है। सेव करेंगे यहाँ से और चेक करेंगे तो इस तरीके से कंडीशन वगैरह भी हम ऐड कर सकते हैं किसी भी लूप वगैरह के अंदर अगर हमें ऐड करनी पड़े तो, ठीक है। तो यहाँ पर ये हमारा लूप हो गया फॉर लूप, और नेक्स्ट लूप की तरफ हम चलते हैं जो कि है हमारा वाइल लूप। तो वाइल लूप में जैसा कि हमने बात की थी कि जब भी कंडीशन ट्रू रहती है जब तक उस कंडीशन के बिहाफ पे हमारी जो वैल्यू है, जो हमारा लूप है वो रन करता है, ठीक है। यहाँ पर भी सेम कंडीशन ही टाइप है, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पे फ़र्क है कि हम ये सारी चीज़ें एक ही जो ब्लॉक है उसके अंदर लिख रहे हैं, तो जो फोर का ब्लॉक है उसी के अंदर इसको हम रख रहे हैं। तो लेकिन जो वाइल वाला सिस्टम है वो थोड़ा सा थोड़ा सा अलग है, ज़्यादा इसमें अलग नहीं है। जैसे कि अगर हम इसी लूप की बात करें और इस लूप को अगर हम वाइल में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं, ठीक है। आ, क्योंकि कंडीशन यहाँ पर भी चेक हो रही है, कंडीशन वाइल लूप के अंदर भी चेक होनी है और वहाँ पर भी हमें इंक्रीमेंट वगैरह करना होता है, क्योंकि अगर हम उस इंक्रीमेंट को नहीं करते हैं तो हमारा जो कंडीशन है वो सही से रन नहीं करती है, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, कंट्रोल एक्स करेंगे इसको, इस आई को हम बाहर ले लेंगे और इस आई को हम इसको कट करेंगे और यहाँ पर इसके लास्ट में रख देंगे और यहाँ से इसको एंड कर देते हैं, ठीक है। और इसको हम कन्वर्ट कर देंगे ओनली वाइल में, ठीक है। सेव करेंगे यहाँ से। बाकी कुछ हमने चेंजेस नहीं किए हैं ज़्यादा और सेम सारी चीज़ें वही है। हमने जो आई जो इनिशियलाइज किया था वो हमने बाहर किया है, कंडीशन ओनली वाइल लूप के अंदर चेक की है, ठीक है। तो यहाँ पे ओनली कंडीशन हमारे पास होगी और लास्ट में जब भी लूप हमारा चलता है तो हमने लास्ट में इंक्रीमेंट कर दिया है, ठीक है। सेव करेंगे इसको और रिफ्रेश करेंगे तो सेम वही हमें आउटपुट मिलेगा, ठीक है। तो इस तरीके से हम इसको भी चेक कर सकते हैं। हम इसको फाइव पे कर देते हैं एक बार ताकि आपको रिजल्ट डिफरेंट मिले। तो यहाँ पे आप लूप देख सकते हैं, loop start and zero to five, ठीक है। यहाँ पे हमने कंडीशन चेक की थी नाइन पे, तो हम फाइव पे चेक करेंगे तो हमारा जो लूप एंड वाला सिस्टम भी यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हम वाइल लूप भी कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मान लो अगर हमारी जो वैल्यू है अगर फाइव है ठीक है, और फाइव की जगह सिक्स लेंगे क्योंकि फाइव इक्वल टू है। अगर सिक्स है तो यहाँ पर हमारा जो लूप है वो रन नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि हमारी जो वैल्यू है वो पहले ही इससे ग्रेटर देन है, ठीक है। तो i is less than और इक्वल टू फाइव नहीं है तो हमारा ये लूप रन नहीं होगा, ठीक है। तो अभी बात आती है नेक्स्ट कंडीशन की। मान लो अगर हमें एक कोड ब्लॉक हर बार रन करना ही करना है, लेकिन अगर दूसरी बार हम रन करें तो उस कंडीशन को हम चेक करें, ठीक है। तो उसके लिए हम यूज़ कर सकते हैं do while loop, जो कि हमारा थर्ड सेक्शन है, जो कि कोड जो हमारा है वो एक बार रन होगा, उसके बाद में वाइल लूप पे ट्रांसफ़र हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम कैसे कर सकते हैं इसको, जैसे कि हमारा ये वाली सेक्शन है तो इसको अगर हमें बनाना हम बनाना चाहें तो कैसे बना सकते हैं। आ, जो हमारा ये वाला सेक्शन है इसको हम कट कर लेंगे और यहाँ से इसको मैं रिमूव कर दूंगा और यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम लिखेंगे do and यहाँ पर हम रखेंगे इसको पेस्ट, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसको हटा दूंगा यहाँ से और यहाँ पे मैं लिखूँगा कि एको कोड रन, ठीक है। तो यहाँ पे सेव करेंगे हम। आ, पिछली जो हमारी स्टेटमेंट थी उसमें हमने देखा था कि आ, जो वाइल लूप अगर सिक्स होता है यहाँ पे इनिशियल वैल्यू और यहाँ पे ये चेक करता है तो यहाँ पे हमारा कोड रन नहीं हो रहा था, लेकिन do while के अंदर सबसे पहले कोड रन होता है, उसके बाद में वाइल कंडीशन चेक की जाती है, ठीक है। मतलब कंडीशन चेक की जाती है कि वो आ, कोड रन करना है या नहीं नेक्स्ट टाइम, ठीक है। तो यहाँ से अगर हम रिफ्रेश करेंगे तो आप देख सकते हैं कोड रन, ठीक है। लेकिन अगर इसकी वैल्यू मैं इसको फोर कर देता हूँ, सेव करते हैं इसको और यहाँ से रिफ्रेश करेंगे तो आप देखेंगे कि वो टू टाइम्स हमारा रन हो रहा है। तो इस तरीके से do while हमारा काम करता है। जो और नेक्स्ट वाला जो सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है, जिसके बारे में आपको थोड़ी सी फिक्र करने की ज़रूरत है क्योंकि वो आगे सबसे ज़्यादा यूज़ होगा। तो यहाँ पे हम एक एरे लेते हैं, ठीक है। एरे इज इक्वल टू हमने यहाँ पे कुछ वैल्यू पास कर दिया, जैसे कि नेम हम यहाँ पे पास कर देते दा, और यहाँ पे हम दूसरी जो वैल्यू टेस्ट एंड कोडर एंड यहाँ पे you and tube, ठीक है, यूट्यूब। और यहाँ पे अब हम ये हमें ये सारी जो वैल्यू है वो हमें इटरेट करनी है अलग अलग टाइम्स, मतलब हर बार अलग करनी है। तो यहाँ पर मैं एक और वैल्यू ले लेता हूँ जो मैं लिखूँगा i is equal to zero and यहाँ पे मैं लिखूँगा फॉर ईच, ठीक है, जो कि हम यूज़ करने वाले हैं। यहाँ पे मैं लिखूँगा array as variable key and variable value, ठीक है। तो यहाँ पे जो एरे है हमारा ये वाला, वो इटरेट होगा हर बार उसके की, मतलब की जो इसका इंडेक्स है वो, और वैल्यू मतलब जो ये हमने स्ट्रिंग पास किया है, ठीक है। तो अगर हम इसको एको करते हैं वेरिएबल की और इसको मैं कॉन्केनेट करता हूँ विद सेम, ताकि हमें सेम सी वैल्यू मिले। तो यहाँ पे हम इसको दोबारा कॉन्केनेट करते हैं वेरिएबल वैल्यू से एंड एको करते हैं बी आर जो कि एच टी एम एल टैग है, और यहाँ पे बी आर ऐड कर देते हैं। सेव करते हैं, रिफ्रेश करेंगे तो आप देखेंगे जीरो इंडेक्स हमारे पास वैल्यू आ रही है सभी की सभी। तो इस तरीके से हम इसको यूज़ कर सकते हैं फॉर एल्स लूप को। और अगर आप देखना चाहते हैं तो कितने टाइम रन हुआ है, ठीक है, तो मैं यहाँ पर जो वैल्यू है इसको वेरिएबल आई प्लस प्लस कर दूंगा और यहाँ पर एको करूँगा वेरिएबल आई को, और यहाँ पे फिर से एक बी आर टैग यूज करेंगे, B R break line and save करेंगे यहाँ से और रिफ्रेश करेंगे तो आप देखेंगे कि one two three four and five, ठीक है। तो फाइव टाइम से हमारा कोड रन हुआ है और हर बार इसकी वैल्यू पहले हमने जीरो रखी थी, उसके बाद में इंक्रीमेंट की और यहाँ पर आ, जो हमारी आई की जो वैल्यू है वो हमने एको की है, ठीक है। तो इस तरीके से ये को जो फॉर ईच लूप है वो काम करता है और काफ़ी यूज़ किया जाता है इसका। और अभी तक मेरे ख्याल से जब तक जो भी मैंने प्रोजेक्ट मैक्सिमम बनाए हैं तो जो कोड हम मुझे बार बार कोई डाटाबेस से उठाकर कोई डाटा मुझे यहाँ पे ऐड करना पड़ता हो या मुझे उस कोड को बार बार रिपीट करना हो तो मैं फॉर ईच लूप का यूज़ करता हूँ, क्योंकि ज़्यादातर मेरे पास एरे ही फॉर्म में डाटा होता है, तो फॉर ईच का सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। इन कंडीशन और मतलब प्रोजेक्ट की रिक्वायरमेंट के हिसाब से हो सकता है कि आपको फॉर या डू वाइल या वाइल लूप का भी यूज़ करना पड़ सकता है, तो आपको सारी चीज़ों का पता होना चाहिए। तो ये वीडियो थी हमारी लूप्स के ऊपर और कंसेप्ट आज काफ़ी ठीक था और आपको इस चीज़ों का पता लग गया होगा। तो नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे फंक्शंस के बारे में कि फंक्शंस क्या है और कैसे काम करते हैं और क्यों यूज़ किया जाता है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। कोडिंग करते रहिए, मज़े में रहिए, तब तक के लिए बाय बाय।